Self assessment paper three कर रहे थे, आज शुरू हो रहा है सेक्शन सी। इसमें पहले वाला जो क्वेश्चन है इसमें बोल रही है given root three is irrational number, इसको इरेशनल नंबर बोल दिया, ठीक है। और पूछ रहा है five plus root three, two root three ये वाला इरेशनल नंबर, तो इसको कॉन्ट्राडिक्ट मेथड से हम लोग प्रूव करेंगे। तो कॉन्ट्राडिक्शन जो होता है उस पैटर्न में करेंगे तो ये वाला p बाई क्यू इसको रैशनल नंबर पकड़ लेते हैं। लेट ये भी बी रैशनल नंबर जहाँ पर p and q integer है और p and q को प्राइम नंबर है, prime number and q not equal to zero. अभी रैशनल पार्ट को सब लेफ्ट में ले राइट में ले आते हैं, तो two root three is equal to क्या हो गया, p by q minus five. यहाँ से एल सी एम क्यू कर लिया तो p माइनस फाइव क्यू आ गया, टू रूट थ्री, फिर root three is equal to दो नीचे आ गया तो टू क्यू हो गया। तो ये रैशनल पार्ट है, p minus five q is rational null, because आपका ये p और q integer है, ये सब को प्राइम है, इसके हिसाब से ये वाला रैशनल नंबर है। But root three is irrational given, माने यहाँ पर दे दिया, तो ऑब्वियसली ये पार्ट रैशनल और ये पार्ट इरेशनल ये तो हो नहीं सकता, तो ये कॉन्ट्राडिक्शन ऑकर, तो कॉन्ट्राडिक्शन ऑकर होने से माने ये कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है, इसके चलते हम लोग जो पहले एज्यूम किए थे ये वाला रैशनल नंबर, तो ये गलत ऐसे एज्यूम कर लिए थे, तो our assumption is wrong, so it is ये वाला इरेशनल नंबर, ठीक है। तो ये प्रूव ऐसे हो गया जो ये इरेशनल नंबर, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट 27 में बोल रहा है if one root of the quadratic equation is thrice the other root then find the value of k. अच्छा यहाँ रिलेशन दे दिया, एक ठो अल्फा एक ठो दे दिया और एक ठो थ्री अल्फा दे दिया, इसका रूट्स बोल दिया एक एक के माने एक दूसरा के थ्री टाइम्स है, तो एक पकड़ लेते हैं अल्फा एक थ्री अल्फा। तो कंडीशन जो होता है अल्फा प्लस माने सम जो होता है, सम क्या होता है Alpha plus three alpha equal to minus b by a, minus b by a. तो यहाँ पर बी क्या है बारह और ए क्या है वन, तो बारह बाई वन आ गया, तो फाइनली बारह ही आ गया। तो इधर फोर अल्फा इक्वल टू बारह हो गया। अच्छा माइनस यहाँ पर माइनस है, माइनस आ जाएगा, ठीक है माइनस है, तो अल्फा इक्वल टू आ गया माइनस थ्री, तो अल्फा का वैल्यू माइनस थ्री आ गया। दूसरा एक तो कंडीशन होता है प्रोडक्ट का, प्रोडक्ट इक्वल टू क्या होता है alpha into three alpha is equal to क्या है सी बाई ए। तो सी यहाँ पर क्या है माइनस के और ए क्या है वन है, तो माइनस के बाई वन इक्वल टू ये मल्टीप्लाई करने से थ्री अल्फा स्क्वायर हो गया। अल्फा का वैल्यू क्या है, अल्फा का वैल्यू माइनस थ्री आया, तो यहाँ पर पुट करते हैं माइनस थ्री इसका square equal to minus के, तो ये होने से थ्री इंटू नाइन हो गया, इधर माइनस के, तो ये twenty seven equal to minus के, तो के का वैल्यू आ गया माइनस ट्वेंटी सेवन, तो ये के का वैल्यू है, ठीक है। अच्छा चलो दूसरा नेक्स्ट में क्या बोल रहा है, a fraction become, uh, two by three when three added, uh, from the numerator. अच्छा, if fraction become एतो when three added from numerator and became half when one subtract from the denominator, find the fraction. अच्छा फ्रैक्शन लेट फ्रैक्शन को हम लोग पकड़ लेते हैं, फ्रैक्शन एक्स बाई वाई हो गया, तो पहले वाला कंडीशन में बोले थ्री ऐड करने के लिए न्यूमिनेटर के संग, तो पहले कंडीशन से क्या आ रहा है three plus, Y plus, x plus three by Y equal to आ गया दो बाई तीन, ये एक तो कंडीशन आ गया। जो यहाँ पर पहले कंडीशन दिया है तीन ऐड करने बोल रहा है न्यूमिनेटर के ऊपर के संग थ्री ऐड कर दिया तो ये दो बाई तीन आ गया। तो यहाँ से रिलेशन क्या आ रहा है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने से three x plus nine is equal to two y, तो three x minus two y plus nine is equal to zero, ये वाला एक, एक नंबर दे देते हैं। दूसरा कंडीशन दे दिया, व्हेन माने became half when one subtract from denominator, denominator से अगर माइनस करते हैं वाई से डिनोमिनेटर से वन माइनस करेंगे, वन माइनस करेंगे तो फ्रैक्शन हाफ हो जाएगा, कंडीशन दे दिया। तो यहाँ भी two x equal to y minus one हो गया, तो two x minus y plus one is equal to zero, ये नंबर टू कर देते हैं, दोनों को एलिमिनेशन करते हैं। यहाँ पर टू वाई है, यहाँ पर टू वाई लाने, लाने के लिए यहाँ पर दो मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो क्या आ जाएगा, ये पहले लिखते हैं फ्रॉम वन एंड टू, ठीक है वन एंड टू, Three x minus two y plus nine equal to zero और इधर टू मल्टीप्लाई कर दिया तो four x minus two y plus two is equal to zero. ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, ये कट गया, तो इधर आ रहा है माइनस एक्स और इधर आ रहा है प्लस सेवन, तो एक्स इक्वल टू आ गया कितना, सेवन, तो ये एक्स का वैल्यू आ गया, ठीक है। तो दूसरा एक जो को-, कोई भी इक्वेशन में बैठा देता है तो समझ लीजिए इसमें ही बैठा देता है, तो two x minus y plus one is equal to zero, यहाँ पर एक्स का वैल्यू बैठा रहा है, तो एक्स इक्वल टू क्या हो गया, two into seven minus y plus one equal to zero, तो इधर हो गया चौदह minus y plus one equal to zero, तो इधर पंद्रह हो गया इक्वल टू ज़ीरो, तो वाई इक्वल टू आ गया पंद्रह, तो एक्स और वाई का वैल्यू निकल गया चौदह बाई सेवन और पंद्रह। तो हम लोग पकड़े थे क्या, रेश-, ये रेशियो पकड़े थे एक्स बाई वाई, तो एक्स बाई वाई क्या आ जाएगा, x by y equal to आ जाएगा सेवन बाई पंद्रह, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। ये जो, अ, आपका रेशियो था, रेशियो मतलब जो फ्रैक्शन था, फ्रैक्शन सेवन बाई फिफ्टीन आ गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट नंबर बी में बोल रहा है the present age of father is three years more than the three times age of son. अच्छा, रिलेशन माने determine the present age, their present age, तो सन का पकड़ लेते हैं एक्स और फादर का पकड़ लेते हैं वाई, ठीक है। तो पहले जो कंडीशन दिया है बोला है फादर का age, the present age of father, तो फादर का एज क्या है, वाई है, तो वाई इक्वल टू क्या बोल रहा है, is three years more than three times age of son, तो थ्री, सन का three times plus three years, three years more माने इससे भी थ्री ज़्यादा। फादर का एज है सन का थ्री टाइम्स से तीन ज़्यादा, तीन ईयर ज़्यादा, तो ये पहले कंडीशन हो गया, ठीक है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो थ्री एक्स ये इधर चला गया, तो minus plus three is equal to zero, ये वन कर देते हैं। अभी दूसरा जो कंडीशन दिया है वो देखते हैं क्या है, थ्री इयर्स लेटर, तो थ्री इयर्स लेटर दोनों का ही थ्री थ्री करके, अ, बढ़ जाएगा, तो थ्री ये सन अभी थ्री हो गया, एक्स प्लस थ्री हो गया, और फादर क्या हो जाएगा वाई प्लस थ्री। इस टाइम में बोल रहा है कंडीशन क्या हो रहा है, three years later hence, the father's age will be ten years more, father का, फादर जो है वो फादर का टेन ईयर्स ज़्यादा, more than twice the age of son, तो ए सन का जो, अ, एज है उसका ट्वाइस माने दो गुण से दस ज़्यादा, तो ये दूसरा कंडीशन हो गया। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो y plus three is equal to two x plus इधर सिक्स हो गया टेन, तो सब इधर लेके जा रहा है, तो two x minus y ये दोनों मिला के 16 है, ये माइनस हो जाए, हो के चला जाएगा, तो plus 16 minus 3 is equal to 0। तो फाइनली टू एक्स और ये हो रहा है प्लस 13 इक्वल टू 0, तो ये नंबर 2 हो गया। दोनों का एलिमिनेशन करते हैं फिर से, तो यहाँ पर y है, यहाँ पर भी y है, डायरेक्ट लिख देते हैं, दो पहले लिख रहे हैं, तो two x minus y plus thirteen is equal to zero, और इधर जो है three x minus two y, three x minus two y, three x minus y plus three, plus three is equal to zero, minus plus minus, तो ये कट गया, इधर आ रहा है माइनस एक्स, और इधर कितना आ रहा है, इधर प्लस, इधर माइनस हो गया तो 10 हो गया, तो फाइनली एक्स इक्वल टू क्या आ गया 10, तो एक्स का वैल्यू आ गया 10। अच्छा, तो एक्स हो गया 10, तो ये सन हो गया 10, और दूसरा इस वैल्यू से निकाल देते हैं, यहाँ y equal to three x plus three, मतलब एक्स के जगह 10 बैठाएंगे, 10 निकला था, ये 10 एक्स का वैल्यू, तो क्या आ रहा है thirty plus three equal to thirty three, तो पिताजी का है 33, मतलब फादर का है 33, फादर का है 33, तो ये दोनों ईयर है, अ, लड़का का है 10 ईयर्स और फादर का है 33 ईयर्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट
29 में बोल रहा है in the given figure below P A is a tangent to the circle with centre O, O centre है, पी ए टेंजेंट है, and P C B is a straight line. P C B मतलब ये वाला स्ट्रेट लाइन है। Note the figure is not to scale, ठीक है, मैंने ये जो फिगर दिया हुआ है ये नॉट टू स्केल मतलब जो मेजरमेंट दिया है उसके संग इक्वल नहीं है, ठीक है। Find the measure of O B C, O, O B C, अच्छा ये वाला एक्स वाला पूछा है कितना होगा। Show your step and give valid reason, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इधर ले लेते हैं, यहाँ पर बोल रहा है ये जो इन्फॉर्मेशन दिया है ये तो यहाँ पर सब दे दिया, तो यहाँ पर करते हैं ये 30 डिग्री बोल दिया, तो ये ट्रायंगल है, ये 30 डिग्री बोल दिया, और ये टोटल आपका मैंने मतलब ये वाला रेडियस हो गया, ये टेंजेंट हो गया, तो ये 90 डिग्री करता है, ये टोटल 90 डिग्री है, यहाँ सेवेंटी थर्टी है और ये वाला 70 है, तो ये स्ट्रेट लाइन है, तो ये अगर 70 होता है तो इधर क्या हो जाएगा one hundred, one eighty minus seventy, तो आ जाएगा 110, तो ये वाला 110 हो गया। ये 110 होने से ये 30 है, तो ये कितना हो जाएगा, ये पोर्शन 110 प्लस 30 इक्वल टू 140, यहाँ से 180 से निकाल देंगे इसको तो आ जाएगा 40, तो ये वाला हो गया 40, और ये टोटल 90 है, यहाँ से 40 ये हो गया तो ये 50 हो जाएगा। ये रेडियस है, ये जो सर्कल है इसका ये रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो ये दोनों रेडियस होने से इसका ऑपोजिट जो एंगल होता है वो इक्वल होगा, मतलब ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, ये छोटा एंगल पूरा नहीं, ये छोटा जो है, तो ये भी 50 हो जाएगा, ये छोटा एंगल, ये जो छोटा एंगल है ये 50 हो जाएगा। तो ये वाला छोटा एंगल जो बाकी जो एंगल है ये कितना हो जाएगा, ये टोटल 70 था, यहाँ से ये बड़ा वाला एंगल 50 है, तो ये छोटा वाला एंगल कितना हो जाएगा 70 माइनस फिफ्टी इक्वल टू 20, तो ये वाला छोटा एंगल हो जाएगा 20। ये, ये जो ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल में ये रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया, तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, मतलब ये 20 होने से ये भी 20 आएगा, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा 20, ठीक है, एक्स का वैल्यू आ गया 20 डिग्री। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पर बोला है prove the parallelogram circumscribing a circle is rhombus. कोई भी अगर, अ, सर्कल एक, अ, रोम्बो, पैरेललोग्राम के ऊपर, अ, अंदर, अ, है तो वो रोम्बस होगा, मतलब एक तो ये वाला हो गया, इस टाइप का एक तो सर्कल है एक पैरेललोग्राम के अंदर, तो ये पैरेललोग्राम को प्रूव करना है ये वाला रोम्बस है। पैरेललोग्राम रोम्बस कब होगा, जब पैरेललोग्राम का हर साइड इक्वल होगा। चलो नाम दे देते हैं, तो ए बी सी एक पैरेललोग्राम है जहाँ पर एक सर्कल इसके अंदर है, ठीक है। तो ये एक्सटर्नल, अच्छा यहाँ पर जो टच कर रहा है जो पॉइंट वो भी नाम दे देता है, ठीक है। ये दे देता है स्मॉल ए या एक्स वाई जेड या एम एन ओ P, ठीक है। तो बी एक्सटर्नल पॉइंट है, यहाँ से ये दोनों ट्रायंगल, माने मतलब ये टेंजेंट टच कर रहा है, मतलब ये दोनों इक्वल है। तो हम लोग लिख सकते हैं M B is equal to B N. फिर ये जो, अ, एक्सटर्नल पॉइंट सी है, यहाँ से दो टेंजेंट टच कर रहा है तो ये भी इक्वल है। तो ये जो एन सी है, N C is equal to हम लोग क्या लिख सकते हैं, इधर वाला सी ओ। फिर यहाँ पर जो है ये भी डी एक्सटर्नल पॉइंट, यह ये दोनों टच कर रहा है तो ये भी इक्वल होगा, तो O D equal to P D. Same चीज़ यहाँ पर एक्सटर्नल पॉइंट है तो यहाँ से A P equal to A M हो गया, ठीक है। माने ये और ये इक्वल है, ये और ये इक्वल है, ये और ये इक्वल है, ये और ये इक्वल है। तो ये जस्ट हम लोग लिखे हैं। अभी इसको ऐड करते हैं। तो ऐड करने से क्या आ रहा है देखिए, ये लिखा था एम बी, पहले एन बी, एन बी, हाँ एम, एम बी ये वाला और इधर ए एम, ये दोनों मिला के देखिए क्या हो रहा है, A M plus M B, ये रख दिया एक संग, फिर बाकी ये दोनों एक संग रख दिया, C O plus O D equal to इधर ये वाला एक संग रखता है एन एन, हाँ ये दोनों एक संग रख रहा है तो B N plus N C, और फिर ये वाला एक संग रख रहा है तो आ रहा है P D, plus A P, A M plus M B, A M plus M B मतलब हो गया ए बी प्लस ये दूसरा क्या आ रहा है C O O D, C O O D ये वाला होने से सी डी आ गया, ये सी डी हो गया। फिर बी एन, बी एन ये वाला बी एन एन सी मतलब बी सी हो गया, plus, P D, P D R, P A ये वाला होने से ए डी हो गया, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर जो पैरेललोग्राम बोल दिया, पैरेललोग्राम होने से ऑपोजिट साइड इक्वल होता है, मतलब ऑपोजिट साइड जो आ रहा है वो इक्वल होता है, ठीक है। प्रूव that हाँ इक्वल होता है, मतलब ये वाला और ये वाला इक्वल होगा, A D equal to B C और ये साइड और ये साइड इक्वल होगा, मतलब A B is equal to D C, ये दोनों इक्वल है, तो यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, ए डी के जगह डी सी के जगह डी सी के जगह ए बी बैठा देते हैं। डी सी यहाँ पर है तो इसके जगह ए बी बैठता है, तो क्या आ रहा है, A B plus A B equal to A B हो गया इधर वाला, और एक तो चाहिए बी सी, तो ए डी के जगह बी सी बैठा देता है, ए डी के जगह बी सी बैठा देता है, तो ए डी के जगह बी सी, तो बी सी प्लस बी सी, तो कितना हो गया इधर two A B equal to two B C, तो टू टू कट गया, तो ए बी इक्वल टू आ गया B C, A B equal to आ गया A B equal to B C, ये वाला मतलब ये दोनों साइड इक्वल प्रूव हो गया। तो बगल बगल साइड इक्वल होने से सब साइड इक्वल हो गया, क्योंकि इसके च-, चलते ये इक्वल है और ये और ये इक्वल था, अभी प्रूव हो गया ये वाला और ये वाला इक्वल हो गया, तो अब अल्टीमेट सब इक्वल हो गया। तो A B equal to B C equal to हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं A B equal to B C equal to C A, C D equal to D A. और ये एक तो पैरेललोग्राम भी है, तो पैरेललोग्राम है, फिर इसका हर साइड इक्वल है, तो हम लोग बोल सकते हैं इसे, A B C D is parallelogram. ठीक है, अच्छा चलो प्रूव करते हैं नेक्स्ट वाला। थर्टी में क्या बोल रहा है, prove that A equal to A, L H S equal to R H S करना है। तो चलो करते हैं, one plus sec A by sec A, यहाँ पर साइन कॉस से दिया हुआ है तो इसको साइन कॉस में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो कॉस इक्वल टू क्या हो जाएगा वन बाई कॉस, और इधर भी क्या हो जाएगा वन बाई कॉस। तो ये क्या हो रहा है, ये एलसीएम हो गया कॉस ए, तो कॉस ए प्लस वन हो गया और नीचे वन बाई कॉस ए, तो कॉस ए कॉस से कट गया, तो फाइनली आ गया कॉस ए प्लस वन, नीचे वन है तो नहीं लिखने से होगा। तो ये वाला आया, हमको ये करना है, तो यहाँ से आप ये भी <coughs> आर एच एस से भी कर सकते हैं, इसको भी डायरेक्ट यहाँ पर हम लिख, ले सकते हैं। तो ये जो आया इसको वन प्लस कॉस कर लिया equal to one plus cos हुआ है, तो बोथ साइड को वन माइनस कॉस से डिवाइडेड कर रहा है, ऊपर नीचे कॉस वन माइनस कॉस से डिवाइडेड कर रहा है। तो ये वाला ऊपर वाला क्या आ जाएगा वन, माने A plus B A minus B, तो ए माइनस बी मतलब one minus cos square A आ गया, नीचे cos square A, A cos A. ये वाला आइडेंटिटी है sine square theta plus cos square theta equal to हम लोगों को मालूम है वन है।
तो cos square theta minus one, one minus cos square theta, sine square theta इधर रहने दीजिए, ये वाला इधर लेके आइए, तो one minus cos square A हो जाएगा, ये वाला equal to sine square theta. तो हम लोग लिख सकते हैं इसके जगह साइन स्क्वायर थीटा, तो sine square theta equal to by one minus cos A, ये वाला ही प्रूव करना था, ये आर एच एस हो गया, ये प्रूव था, ठीक है, ये प्रूव करना था ये वाला, ठीक है, sine square theta A minus cos square, one minus cos, ठीक है। चलो नेक्स्ट, यहाँ पर बोल रहा है find the mean of the following, following data using assume mean method. Assume mean method से हम लोगों को, uh, इसका मीन निकालना है। तो चलो करते हैं। ये वाला क्लास हो गया, क्लास में क्या दे दिया जीरो टू फाइव, ये क्लास है जीरो टू फाइव, फिर five to ten, ten to, uh, fifteen, fifteen to twenty, twenty two twenty five, और कुछ दिया हुआ है नहीं, ठीक है। अभी यहाँ पर, अ, एफ दे दिया, फ्रीक्वेंसी एफ आई दे दिया कितना, एट है पहले वाला, फिर seven, ten, thirteen, twelve. F I के जगह एफ आई हो गया। अभी एक्स आई निकलते हैं, क्लास मार्क एक्स आई क्या होता है, ये दोनों का मिडिल, मतलब ten plus five by two equal to two point five, two point five. फिर ये वाला क्या होगा, five plus ten by two equal to seven point five, seven point five. तो ये भी एपी में है, मतलब पाँच करके बढ़ रहा है, तो यहाँ पर पाँच बढ़ाने से फिर बारह पॉइंट फाइव आ जाएगा, फिर ये सत्रह पॉइंट फाइव आ गया, इधर ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव आ गया। सब पाँच करके बढ़ रहा है, सब एपी में रहता है। अच्छा, ये एज्यूम करने के लिए बीच में से एज्यूम करना पड़ता है, तो हम लोग ये वाला को ए मान लिया, एज्यूम कर लिया, ये वाला आपका मीडियन है, ए, मीन है। तो फिर डी आई निकालना है। डी आई कैसे निकालते थे, D I equal to X I minus A. तो एक्स आई हो गया ये वाला एक्स आई, इससे ये माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए two point five, two minus बारह point five equal to minus ten आ गया, तो माइनस टेन है। फिर ये दोनों माइनस करेंगे तो माइनस फाइव आ जाएगा। ए भी ए पी में बढ़ता है, तो ये पाँच पाँच करके बढ़ रहा है, तो ये पाँच बढ़ने से जीरो हो गया, फिर फाइव, फिर टेन। अभी डी आई एफ आई निकालना है, डी आई एफ आई माने ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एट्टी हो गया, ये दोनों को माइनस थर्टी फाइव हो गया, ये दोनों जीरो हो गया, ये दोनों, अ, सिक्सटी फाइव हो गया, ये दोनों वन ट्वेंटी हो गया।
ये दोनों मिला के कितना हो रहा है, एट्टी, तो ये आ गया twenty one hundred fifteen minus, और ये दोनों मिला के हो गया वन हंड्रेड एट्टी फाइव, तो ये दोनों माइनस करेंगे आ जाएगा सेवेंटी, तो ये सेवेंटी आ गया। मतलब यहाँ पर समेशन जो है, summation F I D I जो है, D I F I, F I D I एक ही बात हो गया, ये सेवेंटी आ गया इक्वल टू सेवेंटी। और जो आपका एफ आई है इसका सम कितना हो जाएगा, समेशन ऑफ एफ आई, ये दोनों चाहिए हम लोग इसीलिए निकाल लेते हैं। तो ये पंद्रह, दस और तेरह और सात में बीस हो गया, बीस, ये दोनों बीस, तेरह सात बीस हो गया, और ये अठारह तो ये बीस हो गया, चालीस पचास, पचास आ रहा है, ठीक है। आ, फिर से देख लेते हैं, थ्री फाइव हो गया, फाइव और इधर पंद्रह तो ज़ीरो आ गया, बीस, हाँ तो फिफ्टी आ गया, ठीक है। तो अभी हम लोग का जो एज्यूमिंग मेथड उसमें फॉर्मूला क्या था, X bar equal to A plus summation D I F I by summation F I. तो ए कितना एज्यूम किया था, ए वाला बारह पॉइंट पाँच है, तो एज्यूम किया था जो वो वाला यहाँ पर लिख देता है, और डी आई एफ आई आ गया सेवेंटी, तो सेवेंटी लिख देता है। एफ आई कितना आया फिफ्टी, तो फिफ्टी भी लिख देता है, ये कट गया, तो फाइनली आ गया कितना <clears throat> seven by five, seven by five को डिवाइडेड कर लीजिए, वन बार गया तो फाइव हो गया, फिर टू पॉइंट दे दिया, ज़ीरो आया, चार पाँच एक कुड़ी, तो पंद्रह आ गए, वन पॉइंट फोर आ गया, तो बारह point five plus one point four तो आ रहा है तेरह पॉइंट नाइन, यही आंसर है, ठीक है, तेरह पॉइंट नाइन हो गया। अच्छा चलो नेक्स्ट। अच्छा ये वाला सेक्शन ख़त्म हो गया, ठीक है, दूसरा वाला सेक्शन जितना जल्दी हो सके करेंगे। Okay thank you.